इस सॉफ्टवेयर ने अपनी लॉन्चिंग के मात्र पांच दिनों में दस लाख यूजर्स गेन करे। मैं दस लाख पे इतना एम्फेसाइज इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इतने यूजर्स गेन करने में नेटफ्लिक्स को साढ़े तीन साल का टाइम लग गया था, इंस्टाग्राम को भी तीन महीने लग गए थे और फेसबुक को तो दस महीने लगे थे। पर इससे भी बड़ी बात यह है कि सॉफ्टवेयर के आने के बाद Google बड़ा घबराया हुआ है, क्योंकि यह माना जा रहा है कि यह आने वाला कल है, Google नहीं। और इसी कारण Google ने भी अपने नए AI बेस्ड सॉफ्टवेयर को लॉन्च करने की घोषणा करी है। देखिए, सॉफ्टवेयर ने पूरी दुनिया के अंदर एक खलबली मचा दी है, because ये सॉफ्टवेयर सब कुछ कर सकता है, इसके पास हर चीज का जवाब है। Google की तरह ये आपको अलग-अलग लिंक्स प्रोवाइड नहीं करता, ये आपके सवालों का सटीक जवाब देता है। चलिए मैं इसे एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूं। मान लीजिए आप Google के ऊपर टाइप करते हैं कि how to build a car, तो आपको बहुत सारे लिंक्स मिल जाएंगे जिसमें कार बनाने के तरीके बताए होंगे। पर जब आप इस सॉफ्टवेयर के अंदर सेम चीज टाइप करते हैं तो एग्जैक्टली वो आपको तरीका बता देता है कि कैसे कार को बनाया जाता है। मतलब ये आपके काम को बहुत ज्यादा आसान कर रहा है। और आने वाली दुनिया तो AI की ही है। इसके साथ ही सॉफ्टवेयर को दुनिया की कई कंट्रीज में बैन करने की मांग भी उठ रही है। चलिए मैं एक एग्जांपल के थ्रू बताता हूं। ब्राजील के स्कूल्स के अंदर जब बच्चों को होमवर्क दिया जा रहा था तो बच्चे होमवर्क अपनी मर्जी से नहीं कर रहे थे, वो अपने होमवर्क के क्वेश्चंस को इस सॉफ्टवेयर के अंदर टाइप करते और ये सॉफ्टवेयर एग्जैक्टली आंसर उनको लाकर दे देता। इसके कारण ये पता लगा कि बच्चों के दिमाग पे काफी असर हो रहा है, क्योंकि वो कुछ सीख नहीं रहे, वो सिर्फ कॉपी पेस्ट कर रहे हैं। इसी तरीके से यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की भी कई यूनिवर्सिटीज में सॉफ्टवेयर को बैन कर दिया गया है और स्टूडेंट्स को कहा गया है कि अगर आपके मोबाइल के अंदर ये सॉफ्टवेयर मिल गया या आपके पीसी के अंदर ये सॉफ्टवेयर मिला तो आप एग्जामिनेशन नहीं दे सकते हैं। अब ये chatgpt है क्या और ये इतना बड़ा सॉफ्टवेयर कैसे हो गया है? पर सबसे पहले जानते हैं कि Google ने क्या घोषणा करी है। Google के सीईओ सुंदर पिचाई, जो कि भारत के हैं, एक भारतीय हैं, सुंदर पिचाई ने यहां पर यह बताया है कि Google भी अपना एक AI बेस्ड सॉफ्टवेयर लॉन्च कर देगा कुछ ही वीक्स के अंदर, इसके ट्रायल शुरू हो जाएंगे जिसका नाम होगा Bard। Bard के बारे में इंफॉर्मेशन हम आपको आगे देंगे, पर ये समझ के चलिएगा कि ये एक रिएक्शन है Google का, because Google को भी पता लग गया है कि chatgpt आने के बाद जिस तरीके से उसके यूजर्स बढ़ते जा रहे हैं, नवंबर दो हज़ार बाईस के अंदर ये लॉन्च हुआ है और आज दुनिया के बहुत सारे लोग इसको यूज कर रहे हैं। तो Google को समझ में आ गया कि अगर जल्दी से कोई कदम उठाया नहीं गया तो Google की जो लेगेसी है, बोलते हैं ना एक छत्र राज्य, वो कहीं ना कहीं समाप्त हो जाएगा। अब ये chatgpt है क्या, क्योंकि एलॉन मस्क ने भी chatgpt के बारे में एक बड़ा इंटरेस्टिंग ट्वीट किया था। उन्होंने कहा था कि chatgpt is scary good, we are not far from the dangerously strong AI, dangerously strong AI. ये जो वर्ड है, जब एलॉन मस्क ने इस चीज को कहा था तो दुनिया में कई लोगों ने इस डेंजरसली स्ट्रांग के कई सारे मीनिंग निकाले थे, पर इसका एक मीनिंग तो साफ है कि AI आने के बाद दुनिया में जॉब्स की कमी होने वाली है, क्योंकि ह्यूमंस का काम ये टेक्नोलॉजी कर सकती है। जैसे एग्जांपल की बात की जाए, हम सीए के पास क्यों जाते हैं? हम अपना टैक्स बचाने के लिए सीए के पास जाते हैं और सीए के पास वो सारी इंफॉर्मेशन होती है कि किस तरीके से हम अपना टैक्स बचा सकते हैं। पर इस टेक्नोलॉजी के पास आपके हर सवाल का जवाब है। आप इस पर टाइप कीजिए कि मैं अपना टैक्स कैसे बचा सकता हूं, ये एग्जैक्टली आपको जवाब दे देगा। मतलब ऐसे जॉब्स जो कि इंफॉर्मेशन बेस्ड है उन पर यह एक बहुत बड़ा खतरा है। और मजे की बात यह है कि इस कंपनी के मालिक कभी एलॉन मस्क भी थे।
एलान मस्क और सैम अल्टमैन, ये दो लोग थे जो शुरुआत में 2015 में जिन्होंने कंपनी बनाई थी। शुरुआत में एक नॉन प्रॉफिटेबल कंपनी थी, पर बाद में एलान मस्क इस कंपनी से हट गए और सैम अल्टमैन ने इस कंपनी को चलाया। पर अब बड़ी बात यह है कि chatgpt इसके साथ एक बहुत बड़ी कंपनी जुड़ गई है। यहां पर मैं बात कर रहा हूं माइक्रोसॉफ्ट की। माइक्रोसॉफ्ट ने 10 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट की घोषणा करी है, जो कि बहुत बहुत बड़ी बात है। और ये चाह रहा है कि Google को किसी भी तरीके से पछाड़ दिया जाए। इसी कंडीशन में Google ने अपना खुद का एक AI बेस्ड सॉफ्टवेयर लॉन्च करने की घोषणा करी है। अब chatgpt क्या कर सकता है, इसको मैं आपको कुछ एग्जांपल्स के थ्रू बताता हूं। जैसे एक यूजर ने यहां पर यह कहा है कि find the bug in this code. एक कोड उन्होंने लिखा है और पूछा है कि इस कोड में बग क्या है, मतलब इसके अंदर गड़बड़ी क्या है। आप सोचिए सॉफ्टवेयर ने वो भी बता दिया है कि इस कोड में बग क्या है, ये तक बता दिया है। इसके बाद अगर हम बात करें, यहां पर यह पूछा जा रहा है कि किस तरीके से एक प्रोडक्ट को बनाया जाता है, रेसिपी की मांग की जा रही है कि इस रेसिपी को कैसे बनाया जाता है। एग्जैक्टली स्टेप बाय स्टेप यहां पर आपको बता दिया गया है सॉफ्टवेयर के द्वारा कि इस रेसिपी को किस तरीके से बनाया जाता है। थोड़ा और चलते हैं, तो नॉर्मल क्वेश्चंस है। आगे अगर बात की जाए, यहां पर लिखा है कि आपको दो इंस्ट्रक्शंस के अंदर यहां पर लिखा है could you write two sets of instruction on how to make miso soup, किस तरीके से मीसो सूप बनाया जाता है। पर एक और इंस्ट्रक्शन यहां पर दिया है कि आपको इसको जापानीज और इंग्लिश दोनों में बताना है। इस सॉफ्टवेयर ने उसे जापानी लैंग्वेज के अंदर भी बता दिया और इंग्लिश के अंदर भी बता दिया है। ये सॉफ्टवेयर 100 से ज्यादा भाषाओं में जवाब दे सकता है। हालांकि अंग्रेजी में बहुत ज्यादा सटीक है, एग्जैक्ट है, पर बाकी भाषाओं के अंदर भी ये जवाब दे सकता है। अब इसकी इंटेलिजेंसी इतनी ज्यादा है कि ये परसेप्शन के हिसाब से, या कह सकते हैं कि जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसके हिसाब से एक नई जानकारी पैदा कर लेता है। जैसे यहां पर एक यूजर ने मांग की है कि वो किसी पॉइंट के ऊपर एक ऐसा नॉवेल बनाए जिसका कैरेक्टर आर्मी के अंदर है, और इस सॉफ्टवेयर ने उस नॉवेल को पूरा यहां पर लिख दिया है, एक स्टोरी पूरी लिख दी है जिसका कैरेक्टर आर्मी के अंदर है। मतलब ये चीज एक परसेप्शन के ऊपर भी चल रही है, इमेजिनेशन के ऊपर भी चल रही है, और यही बहुत बड़ी बात है। पर ये थोड़ी सी खतरनाक भी है क्योंकि इंसानी नौकरियों के ऊपर इससे बहुत बड़ा खतरा है। देखिए chatgpt को थोड़ा सा हम डिटेल में जान लेते हैं। हो सकता है कि आपकी आने वाली एग्जामिनेशन के अंदर ये पूछा जा सकता है। यहां पर यह पूछा जा सकता है कि chatgpt का फुल फॉर्म क्या है। तो देखिए इसका फुल फॉर्म है chat generative pre trained transform. और किस कंपनी ने इसे बनाया? इसे बनाया यहां पर कंपनी openai ने, जो कि 2015 के अंदर आई थी। और इस कंपनी ने इस सॉफ्टवेयर पर लंबे समय तक काम करा। एलॉन मस्क भी पहले इसके अंदर थे, पर बाद में वो हट गए क्योंकि एक नॉन प्रॉफिटेबल कंपनी थी। और नवंबर 2022 में जब से सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया गया है, पूरी दुनिया में खलबली मच गई है। इसका फायदा तो बहुत लोगों को हो रहा है, पर जो बड़ी-बड़ी कंपनीज है, स्पेशली Google की मैं बात करूं तो वो बड़ी घबराई हुई है, क्योंकि एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो हर चीज का जवाब बहुत सटीक तरीके से दे रहा है। हालांकि इसमें भी कुछ बग्स हैं, हर चीज का जवाब सटीक तो देता है, पर कई क्वेश्चंस ऐसे जिनका जवाब ये सटीक नहीं दे पा रहा है। पर हम समझ सकते हैं कि धीरे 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 इस चीज को भी सुधारने की कोशिश की जा रही है। ये मोर देन 100 लैंग्वेजेस के अंदर जवाब दे सकता है, जो कि बहुत बड़ी बात है। 100 से ज्यादा लैंग्वेजेस के अंदर ये जवाब दे सकता है और मात्र 5 दिनों के अंदर इसने अपने 10 लाख यूजर्स को गेन कर लिया। पर इस सॉफ्टवेयर के अंदर एक बहुत बड़ी कमी है। वो कमी यह है कि यह सॉफ्टवेयर 2021 तक के डेटा के ऊपर ही जवाब देता है। मतलब 2021 के बाद जो भी चीज हुई है ये उसका जवाब नहीं दे सकता, उस डेटा को गैदर नहीं कर सकता। और इसी कमी का फायदा Google उठाना चाहता है, क्योंकि Google ने यह साफ कर दिया है कि उनका जो AI बेस्ड सॉफ्टवेयर होगा वो करंट डेटा के ऊपर काम करेगा, मतलब अपडेटेड डेटा के ऊपर काम करेगा। और इस सॉफ्टवेयर का नाम जो Google ने दिया है वो है Bard. देखिए Bard, ये सॉफ्टवेयर के ऊपर Google काफी लंबे समय से काम कर रहा है, ऐसा नहीं है, काफी लंबे समय से काम कर रहा है। और ये एक नया AI चैटबॉट होगा Google का। देखिए चैटबॉट का मतलब बेसिकली ये होता है कि एक ऐसी सॉफ्टवेयर, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जिसपे आप कुछ भी टाइप करते हैं वो एग्जैक्टली आपको एक सटीक जवाब उसका देता है। सारे डेटा को गैदर करके, सारी इंफॉर्मेशन को गैदर करके वो उसका एक आंसर बनाता है और एग्जैक्टली आंसर आपको वहां पर मिल जाता है। Google का एक प्रोग्राम चलता है जिसे कोड रेड कहा जाता है। देखिए कोड रेड Google का एक कह सकते हैं कि एक सीक्रेटिव प्रोग्राम है। इस सीक्रेटिव प्रोग्राम के तहत इसे बनाया गया। सीक्रेटिव का मतलब यह है कि Google इसको रिवील नहीं करता है कि हम क्या करने वाले हैं, सडनली वो बता देता है कि हाँ अब ये चीज आ गई है दुनिया के अंदर। इसके बाद अगर बात करें कि बेसिकली ये एक LAMD है। LAMD मतलब language model for dialogue application के ऊपर बेस्ड है, जो कि बहुत सारे AI सॉफ्टवेयर्स के अंदर यूज भी किया जाता है। और साथ ही साथ ये करंट डेटा के ऊपर काम करेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि chatgpt में जो सबसे बड़ी कमी है वो ये है कि ये 2021 तक के डेटा पर ही काम करता है। पर यहां पर Google ने यह वादा किया है कि ये करंट डेटा के ऊपर काम करेगा, पर ये अभी हमारे लिए अवेलेबल नहीं है। जैसे chatgpt का यूज तो आप और हम कभी भी कर सकते हैं, बट ये अभी अवेलेबल हमारे लिए नहीं है। 2 से 3 सप्ताह के अंदर ये ट्रायल्स के लिए जाएगा, कुछ चुनिंदा यूजर्स के पास ही जाएगा, वो इसका यूज करेंगे, इसमें कमियां देखेंगे कि क्या कमियां है, क्या खामियां है, क्या चीजें सही की जा सकती है। उसके बाद अभी तय नहीं है और उसके बाद ही इसे लॉन्च किया जाएगा पूरी दुनिया के लिए। जैसे chatgpt अभी पूरी दुनिया के अंदर फ्री में काम कर रहा है, मतलब इसका कोई पैसा नहीं लगता। हालांकि लोग कह रहे हैं कि आगे जाके इसका पैसा लेना शुरू हो जाएगा, पर अभी तक तो इसका पैसा लगता नहीं है, आप इसे फ्री में यूज कर सकते हैं। अब जितने भी artificial intelligence बेस्ड सॉफ्टवेयर होते हैं, देखिए वो मेजरली एक टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करते हैं। इसका नाम होता है ट्रांसफॉर्म टेक्नोलॉजी, जो कि मेजरली Google ने बनाई थी, Google की पायनियर टेक्नोलॉजी थी, जो कि 2017 से पूरी दुनिया में AI सॉफ्टवेयर के अंदर यूज की जा रही है। इसमें यह चीज खासियत होती है कि ये प्रिडिक्शंस के ऊपर और अजम्पशंस के ऊपर बेस्ड चीजों को लेकर आता है और प्रिडिक्शन और अजम्पशंस के ऊपर भी आंसर दे देता है। और इस टेक्नोलॉजी के अंदर भी सेम चीज यहां पर की जा रही है। अब यहां पर chatgpt की अगर मैं बात करूं, openai की अगर बात की जाए तो openai को माइक्रोसॉफ्ट का साथ मिल गया है।
माइक्रोसॉफ्ट ने 10 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट करने की घोषणा की है और ये जरूरी भी है। देखिए, जब कोई चीज बहुत ज्यादा फेमस होती है ना, तो एक बहुत बड़ा टेक जायंट उसके साथ जुड़ना चाहता है। क्यों जुड़ना चाहता है? क्योंकि ताकि वो अपने राइवल को हरा सके। और Google आज के टाइम पे टेक्नोलॉजी के मामले में नंबर वन है और Google का एक छत्र राज है, और माइक्रोसॉफ्ट लंबे समय से चाह रहा है कि Google को किसी ना किसी तरीके से हटाया जाए, और chatgpt में उनको वो आशा मिली है। तो पॉसिबिलिटीज है, हो सकता है, अभी तय नहीं है, हो सकता है कि आने वाले टाइम में Google ना बचे। तो ये एक पूरी न्यूज थी। I hope आपको समझ में आया होगा कि टेक दुनिया के अंदर इतनी हलचल क्यों मची हुई है, क्यों इस सॉफ्टवेयर की बार-बार बात की जा रही है। आगे भी अगर ऐसा कुछ अपडेट आती है तो हम उसके बारे में आगे भी बात करेंगे। चलिए, ये एक पूरी इंफॉर्मेशन थी। मैं आपसे नेक्स्ट क्लास के अंदर मिलता हूं। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।